जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है singh auto zone के नए एपिसोड में। कमेंट में अक्सर पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है कि सर टाटा मोटर्स की नेक्सन electric का लॉन्ग रेंज वर्जन कब लॉन्च होगा? तो आखिरकार काफ़ी इंतज़ार के बाद nexon EV की long range version bigger battery pack के साथ उसकी LAUNCH DATE है वो कंफर्म हो गई है। अगर आप भी इंटरेस्ट रखते हो nexon EV या लॉन्ग रेंज वर्जन की वेट कर रहे हो तो बिल्कुल ये वीडियो आपके लिए पूरी जरूर देखिएगा और लगे कि वीडियो आपके मतलब की है तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को शेयर एंड लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, टाटा मोटर्स की nexon EV को सबसे पहले 2020 में जनवरी मंथ में लॉन्च किया गया था और थोड़े ही समय में बिल्कुल नंबर वन पोजीशन पर है, 70% मार्केट शेयर है nexon EV का। अभी करंटली इसमें 30.2, 30.2 किलोवाट आवर का बैटरी पैक आता है, जिसमें 312 किलोमीटर की सर्टिफाइड रेंज है। लेकिन रियल में जो मैं nexon EV use, use कर रहा हूँ तो एवरेज 220 से लेकर 250 किलोमीटर तक की रेंज ही मिल पाती है। लोगों को काफ़ी इंतज़ार था कि नेक्सन को बड़ी बैटरी पैक के साथ लॉन्च किया जाता है, जिनकी रनिंग ज़्यादा है उनको बड़े बैटरी पैक की रिक्वायरमेंट है। आखिरकार टाटा मोटर्स ने जो डेट कंफर्म की है वो है इसी महीने मई मंथ में 11 तारीख, इलेवेंथ ऑफ मई 2022। सिर्फ एक हफ्ता रह गया है लॉन्च होने में। अगर चेंजेस की बात करें, नए फीचर्स की बात करें तो सबसे बड़ा चेंजेस तो बैटरी पैक में ही होगा। यहाँ पर अब आपको बड़ा चालीस फोर्टी किलोवाट आवर का बैटरी पैक मिलेगा, जिसमें 400 किलोमीटर की सर्टिफाइड रेंज कंपनी क्लेम कर सकती है। लेकिन वही अगर मैं एवरेज बात करूँ तो आपको 300 किलोमीटर के आसपास ही रियल वर्ल्ड में रेंज मिलेगी, जो कि I think काफ़ी है, मोर देन सफिशिएंट है। इसके अलावा बड़े बैटरी के लिए फास्टर और ज़्यादा पावर का एसी चार्जिंग ऑप्शन आपको मिल सकती है। अ, न्यू व्हील, अलॉय व्हील का सेट आपको मिल सकता है। डिस्क ब्रेक चारों व्हील्स में आपको मिल सकती है। क्रूज कंट्रोल, ईएसपी जैसे फीचर ऐड हो सकते हैं। अगर बात करें प्राइस की दोस्तों, कम से कम 1.5 लाख से लेकर 2 लाख तक इसका प्राइस बढ़ सकता है। अब बात आती है कि क्या 1.5 लाख से 2 लाख खर्चना वाजिब होगा, कितनी रिक्वायरमेंट है, कितने लोगों को इसकी नीड होगी, इस पर बात करते हैं। दोस्तों, बड़ा बैटरी पैक, बड़ी रेंज उनके लिए ही फायदे का सौदा रहेगी जिनकी रनिंग ज़्यादा है, कम से कम 2000 किलोमीटर मंथली चलाते हैं, डेली की हज़ार, अ, 100 किलोमीटर के आसपास रनिंग है, उनके लिए ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। मैं वैसे बात करूं, अगर मैं स्पेशली सिटी एरियाज़ की बात करूं, अ, तकरीबन सिक्सटी, सिक्सटी फाइव परसेंट तक लोगों के जो बेसिक जो रन डेली का रन रहता है 30, 35 या 40 किलोमीटर, ज़्यादा से ज़्यादा 50 किलोमीटर तक का रन रहता है, तो ऐसे में बड़ा बैटरी पैक उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। अगर पर्सनली मैं अपनी बात करूं, अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूं तो रफली 2000 किलोमीटर मेरा मंथली रन रहता है। अ, एवरेज सत्तर अस्सी नब्बे या हंड्रेड किलोमीटर भी समटाइम डेली का मेरा रहता है यूजेज। मुझे कभी महसूस नहीं है कि और ज़्यादा मुझे रेंज की रिक्वायरमेंट है। इसके अलावा मैं कई ट्रिप निकाल चुका हूँ Chandigarh to Delhi, one side 250 kilometre, up down 500 550 kilometre हो जाता है। कभी कोई दिक्कत नहीं आई क्योंकि नेशनल हाईवे पर फास्ट चार्जिंग अवेलेबल है टाटा मोटर्स के। इसके अलावा अगर आप मेरी शुरू से वीडियोस देख रहे हो तो मैंने एक ट्रिप निकाला था Chandigarh to Rohtang pass, one side 400 kilometre था, टोटल 1000 किलोमीटर का टूर था। कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि प्लान थोड़ा उस हिसाब से करके चले थे। रास्ते में किसी रिलेटिव के रुके, वहाँ चार्ज किया, फिर आगे मनाली होटल में रुके, वहाँ चार्ज किया, थोड़ी प्लानिंग के साथ किया, तो कोई दिक्कत मुझे महसूस नहीं हुई। बाकी बहुत जल्द नेक्स्ट वीक इलेवेंथ ऑफ मई, ग्यारह मई को लॉन्च होगी, तब जो भी फीचर निकल कर आएंगे स्पेसिफिकेशन आपके साथ शेयर करूंगा सबसे पहले। फिलहाल आपने मुझे आज इस वीडियो के कमेंट में ये बताना है कि लॉन्ग बड़ा बैटरी पैक 40 किलो वाट आवर का आपकी उसमें नीड है या नहीं, आप उसको खरीदोगे या नहीं। आपके जो भी विचार है ज़रूर कमेंट में शेयर कीजिएगा। बाकी धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।